हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कृत, भारत के महान ग्रंथों और कावियों का संपोन संकलन, सब्सक्राइब करें तिलक तेरी शरण में जो भी प्राणी आया, उसका बेड़ा पार लगाया, गंगा मैया, गंगा मैया ये गंगा मैया, रहर गंडी, जय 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 रहर गंडी निर्बल का बल, तेरा ये जल, अमर्त जैसा सब के लिए इस में नहा के, तन निर्मल हो, मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी ना, उस पाणी की नया, जिसकी तू बन जाए खे वैया, गंगा मैया तेरी जय हो जय हो जय हो गंडा मैया आदानिंट जैके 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 जंडिपू जैके जैनानिया और नारियब नहीं जाएँ किसलम प्रापलोर अार वाव अग बढ़ वाव भाव पाव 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 अवाव और में पाव वाव! कट्या पीलो गया अधू अच्छा रहेगा पीओ गुरुदेव आ गये प्रणाम गुरुदेव प्रणाम गुरुदेव अच्छा हुआ जब यहां आ गये यहां एक बहुती अश्चर जनक घटना घटी है कोई मायावी शक्ति कयाधू के प्राण हरना चाहती है हम सबने कयाधू के अंतर से कृतिया और उसका पीछा करते हुए सुदर्शिन चक्र को देखा कदाचित यह देवताओं का शड्यंत्र भी हो सकता है हो सकता है नहीं महारानी यह देवताओं का ही शड्यंत्र है यह यह क्या कह रहे हैं गुरुदेव मैं ठीक कराओं महारानी वो जो कृतिया आप सबने देखी थी उसे हम नहीं भेजा था और वो सुदर्शन चक्र छलिया विश्णू ने भेजा था विश्णू ने परंतु क्यों गुरुदेव क्यों आपने ऐसा क्यों किया इससे तो कयादू के प्राण संकट में आ सकते थे यदि कयादू को कुछ हो जाता तो असुरेश्वर के क्रोध के प्रकोप को कौन सहन करता गुरुदेव हम असुरों ने सदैवी देवताओं से सीधी टकर ली है कभी किसी को माध्यम बनाकर अपनी वीर्टा पर कलंग नहीं लगाया और आप ने कयादू के अंतर में कृतिया को भेज कर और सुदर्शन चक्र नहीं नहीं मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा महरानी यदि तुम सत्य से तनिक भी परचित होती तो यूँ अनर्गल प्रश्णों का कीचर्ण हम पर न उच्छालती तो आप ही बताईए गुरुदेव कि सत्य क्या है इस समय हम सबकी बुद्धी शून्य हो गई है हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है महरानी हम जो सत्य बताने जा रहे हैं वो बहुत ही कड़वा और कठोर है इसलिए उसे ध्यानपूर्वक और द्रता से सुनो पर उस पर विश्वास करो असुर कुल में एक महा भयंकर घटना घटने वाली है महा भयंकर घटना असुर कुल में एक महा असुर द्रोही विश्व का परम भक्त जन लेने वाला है विश्व का भक्त गुरुदेव कौन है वो नागिन जो असुर कुल में असुरों के शत्रों को जन देने का दुस्साहस कर सकती है आप मुझे उसका नाम बताएए गुरुदेव मैं उस नागिन और उसके सपोले को मार डालूंगी बताएए उसका नाम गुरुदेव बताएए वो कोई और नहीं तुम्हारी छोटी रानी कयाधू है क्या कयाधू शमा करें गुरुदेव परन्तु मेरा मन आपकी बात पर विश्वास नहीं कर रहा है विश्वास करना होगा महाराणी विश्वास करना होगा क्योंकि स्वयम हमने अपनी दिव्वि द्रिश्टी से रानी कयाधू के गर्भ का निरिक्षन किया है बर्गत के पत्ते पर लेटे एक बालक को देखा है जो निरंतर नारायन नारायन नाम का जाप कर रहा है परन्तु गुरुदेव ये किसी की माया भी तो हो सकती है हमारे मन में भी इस शंका ने अपना सिर उठाया था और हमने अपनी शंका दूर करने के लिए रानी कयाधू ने जो रस पिया था उसे विश्व में बदलकर उस बालक को मार डालना चाहा परन्तु स्वयन कयाधू के अंतर में देवी गंगा प्रकट हुई उसने वो विश्व पीकर उस बालक की रक्षा की और इस बार हमने कृत्या का निर्मान करके उसे उस बालक की हत्या करने के लिए भेजा परन्तु विश्व ने अपना सुदर्शन चक्र भेज कर हमारे प्यास को भी विफाल कर दिया इस घटना को तो आप सभी ने स्वाइम अपनी आँखों से देखा है क्या फिर भी आप सब अपने मन के द्वार पर शंका या संदे को भिक्षू बना कर खड़ा किये रहें गए बड़ी महारानी इसमें रानी कयाध्यू का कोई दोश नहीं है सारा दोश तो विश्व और देवी गंगा का है जिनोंने कयाध्यू को माध्यम बनाकर ये शड्यंत्र रचा है परंतों मैं असुरों का गुरु होने के नाते ही चोटी दाजी को ये आदेश देता हूं कि वो असुरों के हितों की वेदी पर अपनी ममता की बली चड़ाए और अपने गर्भ को नश्ट कर देए में अपनी ममता का बलिदान नहीं कर सकती है अब पूत्र तवासर कुल का दी पको गञा हीनि उससे किसी को क्या हानी हो सकती है गुरु देव कर आफ को आवश रहे हो का क्याध्यू आज तक गुरुदेव ने कभी भी असाथ्यक अधान नहीं किया है क्या जू हम तुम्हारी भावनाओं का सम्मान करते हैं इसलिए हमने तुम्हारी बात का बुरा नहीं माना परंतु तुम्हें हमारी बात पर विश्वास करना चाहिए कैसे करूँ आपकी बात पर विश्वास गुरुदेव कैसे करूँ आप देवताओं की दुष्मनी मेरे पुप्त्र से निकाल रहे हैं कि हज़ंatू कि हमें हैं फ्रोजन दिलाओ अन्छ Advanced हो जाएगा इस विद्र भोना ही तुहां अम रवात कर दीजिए कि रवात कर दीजे गुर्ष तक नहीं करूंगि के कुछ नहीं कहूंगी है परन्तु परन्तु गुरुदेव मेरे जीतेजी मेरे पूत्र की हत्या युमें नहीं होने दूंगी कभी नहीं होने दूंगी सुमुखी समझाओ इस नादान मां को हम स्त्रियों के मूँ नहीं लगते ही ऐसे समय में तुम्हारा और युवराज आलाद का चुप रहना भी उचित नहीं है असुरेश्वर के ना होने के कारण कयाधू के गर्ब को नश्ट करने की जिम्मेदारी आप लोगों की है आप लोगों की यदि कुछ ऊंच नीज हो गई तो असुरेश्वर को उत्तर आप दोनों देंगे आप दोनों है गुरुदेव दीदी कयाधू तुमने गुरुदेव का अपमान और उनके अवग्या करके अच्छा नहीं किया तो मैं गुरुदेव के आज्या का पालन करना ही होगा नहीं दीदि मैं ऐसा नहीं कर सकती कुरुदेव तो मेरी भावना को समझ नहीं सकते पर ृविज अःे च्मया किजिए अथी सब्सक्रें जए अशूर कभी किसी पर दाया नहीं करते जों ए अशुर्ण करनी होगी आपको मेरी बात समझ TwoD डीदी आप मेरा साथ नहीं छोड़ सकती और चलो आलहाद। डीदी डीदी नहीं थी परप है गंगा तुमने अपने अशिर्वात से असुर्लोक में विश्णु भक्ति के विश्ण का जो बीज बोया था उससे फूटने वाले अंकुर को मैंने उखाड फेकने का अटल प्रवंद कर दिया है अब देखता हूं कि मेरे इस निश्ची दादेश का कौन दुरोद करता है माता श्री अब आप आप रो रहे हैं माता श्री यह कैसी विचित्र घड़ी है अलहाद हमारी खुशियों को देवताओं की नजर लग गई है अब कर अधू के साथ हुशियों के जूले में बैठकर विहार कर रही थी परंदू यह जूला कप तूटकर नीचे गिर गया मुझे पता ही नहीं चला और जब पता चला तब बहुत देर हो चुकी थी परंदू माता श्री ऐसे संकट के समय हमें क्या करना चाहिए पता श्री के नहोने से ये समस्या हमारे लिए और भी जटिल हो गई है हाँ हाँ अलहाद इस समय उझे भी असुरेश्वर की बहुत कमी खल रही है माता श्री अब जो भी हो इस समस्या से जूजना तो हमें ही पड़ेगा है इसलिए अपनी भावना और भावुक्ता पर अंकुष लगाना होगा है और गुरुदेव के आदेश का पालन करना होगा इसकार थे कि मुझे अपने पुत्र की हत्त्या करनी होगी नहीं दीदी नहीं मुझसे यू मुना बोड़िये दी विपत्ती के इस समय आप मेरा जाद ना चुड़िये दी मेरा जाद ना चुड़िये आपने अब तक एक मा की बात ही मुझस नहीं दिया है क्या पल भर में वो सारे नाते ढूट गया है में आपके लिए राय हो गई आपकी शत्र बन घंगी नहीं दीदी आप भी मा है और एक मा को आथा मा को अभिना आट जोबर सुद्र नहीं में देती नहीं दीदी, नहीं, दीदी मेरी तरफ देखे, देखे मेरी तरफ दीदी, बताइए, बताइए मेरा क्या दोश है, मेरे निश्पाप अजन में पुत्र का क्या दोश है, मैं किस बाप का दंड दू अपने निश्पाप पुत्र को, दीदी, आप भी एक मा हैं, अपने दिल को बस करो कायादू बस करो इस समय पैरे सामने गुरुदेव का आदेश और असुरों के हिट का प्रश्ण है इस समय मैं स्वयम धर्म संकट में हूँ ये राजनिती है कया धो राजनिती इसमें मेरी ममता को ना घसीटो और यदी यदी मैं तुम्हारी स्थान पर होती न तो मैं अपने पुत्र का बलीदान करने से कभी पीछे ना हटती कया धू तुम्हें गुरुदेव के आदेश का पालन करना होगा ने दीदी दी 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 मैं जानती हूं कि भगवान विष्णु और आप की छत्र चाया में मेरा अजन्मा पुत्र सुरक्षित है परन्तु मैं अपनी ममता को क्या करूं जो अपने पुत्र पर उठने वाले हर तेड़ी नजर पर ही तड़ा पड़ती है मैं मा हूं मा अपने पुत्र पर अपनी जान्य चावर कर सकती हूं परन्तु परन्तु इन असुरों के पीच मैं विवश हूं मैं कुछ भी नहीं कर सकती अपने पुत्र पर होने वाले हर घा तक प्रियास पर मेरे अंदर एक नागन फन उठाती है परन्तु परन्तु इन शत्रों के बीच मेरे अंदर की नागन केवल बल खाकर रह जाती है ए गंगा मैया गंगा मैया गंगा मैया ये चमतकार है ये सपना मैं आपकी गोद में हूँ? हाँ पुत्री संतान मा की गोद में सुरक्षत होती है तुम मेरी पुत्री हो और तुम मेरी अप रत्यक्ष गोद में सदा सुरक्षत रहोगी परंति मेरा अजन्मा पुत्र सभी उसकी जान के दुश्मन बन गए है उसका मैं क्या करूँ मैं तुम्हारी ममता की तड़क को समझती हूँ और तुम्हें अपनी प्रत्यक्ष गोद में पिठा कर संपूर्ण सुरक्षा का आश्वासन देना चाहती हूँ क्या मेरी गोद में तुम्हें सुरक्षा का आभास नहीं हो रहा है हाँ मैया मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं किसी सीप में बंद मोती की भाती सुरक्षित हूँ कि तुम और तुम्हारा पुत्र सीप में बंद मोती से भी अधिक सुरक्षित हैं क्योंकि तुम दोनों की रक्षा स्वेल प्रभू और प्रभू की इच्छा से मैं भी कर रही हूँ मैं जानती हूं मैया फिर भी मेरी ममता अशंकाओं के जाल से मुक्त नहीं हो रही है और इसका कारण गुरु शुक्राचारे हैं जो महा ज्यानी है महा शक्ति मान है प्रभु सर्व शक्ति मान है पुत्री का यादू गुरु शुक्राचारी को दिवित्रिष्टी प्राप्त है वो सब कुछ देख और भाप लेते हैं प्रभु अंतर्यामी है वो अतीत के अंधकार में देख सकते हैं और भविश्य की धुन्द में भी गुरु शुक्राचारी नहीं चाहते कि मैं प्रभु के भव्त को जन्म दूँ परन्तु प्रभु चाहते हैं कि उनका भव्त तुम्हारे ही अंग से जन्म ले प्रभु की इच्छा ही होने कहलाती है उसे कोई नहीं टाल सकता क्यादू तुमने प्रभु की जो भक्ती की है उससे प्रसन्न होकर ही प्रभु तुम्हें अपने परंभक्त की माता होने का गौरफ प्रदान कर रहे हैं क्यादू अपनी अज्ञानी ममता के कारण अनुचित शंकाओं में पढ़कर प्रभु के प्रदान कियो हुए गौरुफ का अपमान मत करो अपमान हाँ पुत्री ममता तो दिवानी होती है परन्तु प्रभु की इच्छा पर संदेह करना बहुत बड़ी मुर्खता है उनका अपमान है इसलिए अंजाने में भी ऐसी भूल मत करना क्योंकि शंका का विश शद्धा को नश्ट कर देता है नहीं मैया अब ऐसे भूल नहीं होगी मुचक्षमा कीजिए हुआ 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 है है गंगा मैया आपने जो मुझे दर्शन दिये हैं उसके लिए मैं आपको कोटी कोटी प्रणाम करती हूँ तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया